अगर आप खुश हो तो आप क्या क्या करते हो इसमें इस लड़ीकी नेगलापी ही करके अपनी कुशी बताई थी और इसने अपनी नीज को पैपी करके अपनी कुशी बताई थी यह वाला कोशन अपने यह वाला कोशन भी देख लिया था इसमें अपने ग्रुप को बातना था और अलग-अलग एक्शन्स इन्हें करवाने थे यह वाला कोशन इस वाले कोशन में क्या किया अपनने इस वाले कोशन में क्या किया लैंड है तो तो हैंड किया, ट्री है तो नहीं किया, बॉडी पार्ट से बुट में किया है ना, यह से बुट में ही करना है, कॉपे में नहीं करना है, next, next वाला कोशन था, think and circle, इस पे circle करना था, how does the child in the song feel when he and she clap, he is her hand, angry, happy and sad, जब वो clap कर रहे थे रखी तो उसका face कैसा था, angry था, happy, sad था, अगर poem का है नाम , if you are happy था तो उसका face कैसा रहे था, और खुश ही जाही दरही थी, तो happy पे, अपन के circle करना था, okay, happy पे circle करना था अपन को, okay, happy पे circle किया, अब आप क्या करोगे? मैं बहुता देती हूँ, आप ऐसे पोयम नम्बर बन डालोगे इस पर लिकोगे if you are happy फिल नीचे से यहां से पोयम स्कार्ट करोगे यहां से one line leave करके poem के बाद one line leave करनी नहीं करनी है आपकी four line की copy है तो आपको line leave नहीं करनी है बच्चो आपको सिफ if you are happy लिखना है poem लालनी है उपर date mention करनी है उपर date mention कर दो गया क्या date है वो date mention करनी है फिर उसके बाद next poem लिखना है उसके बाद one line leave नहीं करनी है, आपकी four line की copy है, तो आप सीधा लिखो के next line में, फिर उसके बाद भी one line leave नहीं करनी है, उसके बाद direct poem start कर, उसके बाद आपको heading डालनी है, heading क्या डालोगे, poem, heading डालोगे, poem, poem, उसके बाद one line leave नहीं करनी है, उसके बाद नीचे से ही, यहाँ से poem start कर देनी है, line to line poem start कर देनी है, जहां तक end हो रहा है poem का, बाद तक poem आपको start करनी है, okay, poem यह पूरी लिखनी है आपको, समझ माया ना poem कर से लिखनी है, poem डालनी है, poem का नाम इतना है, okay, और उसके बाद आपके poem write down कर देनी है, poem write down करने के बाद, next page पे, next page पे आप क्या करोगे, जो मैं भी हर वार रही हूं, वो काम रनना है, next page पे, next page पे आप अपने करेंगे, जैसे कि यह poem यह पूरी उसके बाद next page पे आप क्या करोगे, मैं साफ तर रही हूं, next page पे आप अपने करेंगे, difficult word, यह आपको next page पे रहना है, एक और हाफ पेज पे पे पोएम आएगी, यह two pages पे पोएम आएगी, ठीक है न, फिर उसके बाद आपको करना है, difficult word, उस poem के difficult word करना है, तो ऐसे चप्टर के नाम नहीं निखना है, सीधा adding आगी है, आपको चप्टर का नाम दापस नहीं लिखना है, आप सिर्फ उपर क्या डालोगे, पोएम लिखोगे जब तो चप्टर का नाम दालना है, ठीके न, चप्टर का नाम, पोएम का नाम दालना है, फिर next page जब difficult word करेंगे, तो उपर सिर्फ लिखोगे, पोएम लाए, और यह पोएम वाद, उसके बाद, वनलाइन लिख नहीं करनी है, next नीची वाली लाइन से, मेरे वनलाइन की कॉपी है, हिंदी जैसी, आपकी इंगिलिश की कॉपी है, इसलिए आप लाइन लिख नहीं करोगे, बिफिकर, एडिंग लावेगे, बिफिकर, वर्ड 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 नम्बर वर्ड अपना आप डिफिकल वर्ड लिखेंगे उसमें अपनी पोयम में कहके डिफिकल वर्ड पहला लिखेंगे है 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 हैप्पी What is the meaning of हप्पी? हैप्पी मतला ठोज तो पहला क्यों लिखेंगे? हैप्पी तो पहला लिखेंगे हैप्पी वन धी रूओं लिखेंगे वन द्रोब लिखेंगे हैं हैं दूसरा दूसा of no, what is the meaning of no, no meaning is, no meaning is, में को पता है, मतलब पता होना, no meaning क्या होता है, पता होना, happy के बात बनना ही इत करनी है अपको, third लिखेंगे, third लिखेंगे, अपनी, अपनी पोयम में, what is the meaning of really, really मतलब सच्ची में, what is the meaning of really, really में सच्ची में, the third difficult word क्या हो गया, really, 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 fourth, what is the meaning of, what is the meaning of, means, means मतलब गुटने, मैंने बता है जापको पोयम के अंदर, means मतलब गुटने, oh, fourth क्या हो गया, means, means, fifth, one line में, सबकी बीच में, one line में, बीच में, one line में, okay, next, अपने अपनी पोयम में देखते है, next typical word क्या होगा, what is the meaning of show, show मतलब दिखाना, तो यह अपना, fifth and last difficult word, show, सिर्फ, और सिर्फ, पाँच difficult word करेंगे, अपको, पहले poem लिखने है, पहले date mention करोगे, first page पे, poem डालोगे, poem number one, if you are happy, poem write down करने है, यह पूरी, okay, उसके बाद, next page पे, आप आपस लिखोगे, poem one, फिर नीचे heading डालोगे, difficult word, फिर number one, happy, second, no, third, really, fourth, means, fifth, show, okay, यह गरना है, happiness, first, no मतलब, मुझे राता है, really means, सच्ची में, knees मतलब भुटने, show मतलब दिखाना, okay, समझ में आया है न, पहले poem write down करके, next page से, जहाँ poem घतम होगी, उसके next page पे आपको difficult word करने है, okay, अब वो question कर लिया अपनने है, उसके बाद आपनको करने है, next question क्या है, सरकर और draw what you do when you feel happy, जब आप happy हो, तब आप क्या feel करते हो, क्या करना जाते हो आप, ठीक है न, तो इसने clap किया है, इसने dance किया है, इसने shout किया, तो आप इदर क्या happy हो ते तब आप क्या करते हो, आपको वो draw करना है, okay, यह से book में करना आपको, copy में नहीं करना है, next है word smart, use the letter in the box below to write the names of your body parts, you can use each letter as many times as you need to, नीचे आपको यह pops दिख रहा है, उसमें यह h, i, k, a, n, f, l, e, p, यह सब दिख रहे हैं न, यह सब दिख रहे हैं आपको, तो यह सब alphabets use करने हैं, और इसमें आपको body parts names बनाना है, okay, क्या बनाना है, body parts names इन alphabets को use करके, अब यह question आप copy में रहे से करोगे, यह वाला question भी आपको copy में करना है, लेकिन इस type से नहीं करना है, आपको यह box भी बनाना है, आपको यह draw नहीं करना है, आपको ऐसे कुछ भी नहीं करना है, आपको क्या लिखना है, मैं बताती हूँ आपको सीधा सा क्या लिखना है, यह difficult कर लिया इसके पेज पर आप वापस क्या रिखोगे कि नेक्स पेज पर वापस पोम नंबर वन नाम नहीं जाला है सिर्फ पोम नंबर वड़ डाला है ओके उसके बाद आप इसके बाद आप वें वर्ड डालोगे पिर नेक्स है जा डिपिकल वर्ड जैसे हेडलाइन जाली थी यहाँ पर हेडलाइन क्या होगी राइड हाँ ट्वेल ट्वेल बोली पर्ट्स पर्ट्स इल okay is the other portion is a one two three four five six seven eight nine ten eleven seven and twelve I say body parts five okay nose second hand third ear four five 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 black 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 in कुछ कि आपकी आप लिखोगे अपने आप अपके अपका फोंगर्ण देना अपको प्रेमिंग देना मैंने कि लिखा था है नोज, एर, फोट, आइज, अब ये रेखो, ओके, बागी के हैं, आपको कॉपी में भी करने हैं, और बुक्त में भी करने हैं, नेक्स्ट नीचे क्या कॉशन है, नेक्स्ट जो नीचे कोशन है, नीचे वारा कोशन अपन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, आज की वीडियो में आपके लिए इतना ही, थैंक्यू, स्टे होम, स्टे सेफ बच्चो,